प्रैक्टिस सारा खेल चूरू होगा दोस T Aun, प्रैक्टिस दे प्रैक्टिस क्या होती है जानते हैं एक ही काम को बार बार करना है कितनी बार करना जानते हैं जब तक आने ना लग जाये बड़े बड़े उधारन है औस्ट्रेलिया इंडिया के मैच में के मैश में ब्रेड हॉग ने सचिन तेंदूलकर को बोल्ड मारा इन 2007 तेंदूलकर जब लॉट के पैविलीन जाने लगा ब्रेड होग के लिए बहुत बड़ा चीमन्ट था क्योंकि ब्रेड होग अभी नया था नौसिकिया था बारा साल पहले और तेंदूलकर का विकिड ले जी मेरे जिन्दगी का बहुत सो नहरा दिन है आज कि आज मैंने आपको बोल्ड किया है बड़ी खुशी-खुशी में वह बॉल लेकी गया एक ओनर के साथ और तेंदूलकर ने इसके उपर लिखा ये दिन तेरी जिन्दगी में फिर कभी नहीं आएगा और मैं आपकी जान तेंदूलकर की विकिट नहीं ले सका साथ जाने के बाद वह बियर नहीं पी रहा होगा बरगर सैंड वे डोसा नहीं खारा होगा एक चीज़ कर रहा होगा क्या confidence रहा होगा एक line लिखने के बाद लिख दिया अब उसको proof करना है उस जैसा बन जा उस line को proof करने लायक बनना है उसको कितनी practice करी होगी कि इज़त खराब ना हो जाए आज आप लिख दो आप लिख दो और फिर उस line को proof करने के लिए अपने आपको मैं कहता हूँ जला डालो practice का बहुत बड़ा खेल है practice से बड़े बड़े पहार हिट गए मैं एक कहानी सुना रहा था उस दिन भी किसी को पाबलो पिकासो की पाबलो पिकासो दुनिया के सरफशेष पिंटर होए M.F.Husain से भी बड़े पिंटर होए पाबलो पिकासो पाबलो पिकासो न्यू यॉव्यॉक में एक स्क्रीट में घुम रहे थे तो एक लेड़ी उनसे टकड़ाई उस लेड़ी ने पैचान लिया पाबलो पिकासो माने आपको पैचान लिया भागी भागी गई एक पेपर लेके आई और पाबलो के हाथ में दिया सर आप एक बहुत बड़े प्रिंटर हैं can you draw something for me क्या तुम मेरी कुछ स्केच ग्रॉ का सकते हो उसने एक पेपर लिया एक पैंसिल लिया और कुछ पाबलो पिकासो पैंटिंग माम तो पाबलो पिकासो पैंटिंग कितने का खरीद होगी मेरे नम कम से कम 50 लाख रुपे हम आपके दे सकते हैं इसकी लड़ी वाज शौग माई डियर शौग प्रिंटिंग थर्टी सेकिंड में उसने पता किया पाबलो पिकासो कहा रहते हैं धूड़ी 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 एगजिबिशन कहीं थी पाबलो पिकासों के पास पहुंची सर आपने मुझे पहचाना मैं वही लेडी हूँ मैं आपको मिली थी आपने मेरे लिए एक पेंटिंग ड्रा करी थी 30 सेकिंड में 50 लाख रुपे की 50 लाख की है सर उसने बोला यह साइनो मैंने बनाई है उसने बोले सर मैं सीखना चाहती हूँ 30 सेकिंड में 50 लाख की पेंटिंग कैसी बनाई जाती है पावरन ने का लुक मैं जो पेंटिंग आपने 30 सेकिंड में 50 लाख की बनी हुई देखी उसको बनाने के लिए मुझे 30 साल लग गए 30 साल लग गए जो पेंटिंग वर्थ रुपिस 50 लाख रुपिस इंजर्स थर्टी यह कुछ भी कर सकता है मेजर ध्यान चंद को हौकी का चादूगर बोला जाता है हौकी खेल रहे हैं प्रेक्टिस किसके उपर करते हैं पट्री के उपर जो रेल वे ट्रैक है उस त्यूपर प्रेक्टिस कर रहे हैं बॉल और स्टिक लेकर को ऐसे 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 सो घुमा रहे है कि बॉल गिरे नहीं बैलंस बना रहे हैं उसको और मैच खिल रहे हैं मेजर ध्यांचंद से उसकी टीम ने पूछा ध्यांचंद क्या हो गया हाफ टाइम हो गया कोई गोल नहीं है मैच आर जाएंगे ध्यांचंद ने बोला रोख दो मैच और पता करो मेजरमेंट करो ये गोल पोस्ट साला गड़बड है इस गोल पोस्ट में खुट गड़बड है उसने बोला मेजर कैसी बाते करते हैं और यू मैड इस ओलमपिक ये कैसे पॉसिबल है उसने बोला मैं नहीं जानता मेजर ध्यांचंद बहुत बड़ा नाम था तो रेफरी आई मेजरमेंट का इंस्ट्रूमन लेकिया है गोल पोस् एक्स्ट्रीम कॉफिडेंस अगे डुनिया में बड़े बड़े कीवतिमान होते हैं सर और यह आपको जिन्दगी में आसमान तक पहुंचा सकता है प्रेक्टिस सारा खिल शुरू होगा दोस्तों प्रेक्टिस से प्रैक्टिस क्या होती ये जानते हैं एक ही काम को बार बार करना है कितनी बार करना जानते हैं जब तक आने ना लग जाए बड़े बड़े उधारण है ऑस्टेलिया इंडिया के मैच में ब्रेड हॉग ने सचिन तेंदूलकर को बोल्ड मार दिया मेरी बात ध्यान से सुनिये तेंदूलकर जब लॉट के पैविलीन जाने लगा ब्रेड हॉग के लिए बहुत बड़ा अचीवमंट था क्योंकि ब्रेड हॉग अभी नया था नौसे किया था बारा साल पहले और तेंदूलकर का विकेड लेना अपने आप में बहुत बड़ी एचीवमंट थी किसी बॉ सचिन रमेश तेंदूलकर के पास गया और उसने तेंदूलकर के बोला सर आप इस पर आटोगा दीजिए मेरे जिंदगी का बहुत सुनेरा दिन है आज कि आज मैंने आपको बोल्ड किया है बड़ी खुशी-खुशी में वह बॉल लेके गया एक ऑनर के साथ और तेंदूल गोर्त एंदूलकर उसके बाद खेले, कम से कम 30-35 एंकाउंटर हुए हुए उनके, टेस्ट मेच में, one day में, t20 में, even IPL केंदर ब्रेड हॉग तेंदूलकर की विकٹ नहीं ले सकागा, ब्रेड हॉग तेंदूलकर की विक्त नहीं ले सकागा, मैं एक कहनी आपको क्यों सुना लगा रहा हूं कि उसने जब बॉल पे लिख दिया होगा ना कि ये शंड तेरी जंदेगी में फिर नहीं आएगा ये जाने के बाद वो बेर नहीं पी रहा होगा पॉपकॉन नहीं खा रहा होगा बर्गर सेंडवे डोसा नहीं खा रहा होगा एक चीज कर रहा होगा क्या confidence रहा होगा एक line लिखने के बाद लिख दिया अब उसको प्रूफ करना है उस जैसा बन जा उस line को प्रूफ करने लायक बनना है उसको कितनी practice करी होगी कि इज़त खराब ना हो जाए आज आप लिख दो आप लिख दो और फिर उस line को प्रूफ करने के लिए अपने आप को मैं कहता हूँ जला डालो practice का बाद बड़ा खेल है practice से बड़े बड़े पहार इड़ गए मैं कहानी सुना रहा था उस दिन भी किसी को Pablo Picasso की Pablo Picasso दुनिया के सर्फशेश पेंटर हुए M.F. Hussain से भी बड़े पेंटर हुए Pablo Picasso पाबलो पिकासो नियू यॉक में एक street में पाबलो पिकासो माने आपको पैचान लिया भागी भागी गई एक पेपर ले किया और पाबलो के हाथ में दिया sir आप एक बहुत बड़े पेंटर है can you draw something for me क्या तुमीर नी कुछ sketch ड्रॉ कर सकते हो उसने एक paper लिया एक pencil लिया और कुछ sketch ड्रॉ किया उस लेडी के हाथ मे 30 second में पलाट पलट के दिया उसने बोला लेडी this is for you this is a painting वर्थ 50 लाख प्रॉपीस इस पेंटिंग कोस्त 50 लाख प्रॉपीस लेडी को तो विश्वासिय नहीं हुगा कि हाव पर्सन पेंटर पेंटिंग पेंटिंग इंज थर्टी सेकंड रॉपीस 50 लाख तो लेडी गई 3-4 जगा से उसका rate पता किया उसने बोला it's a Pablo Picasso painting ma'am उसने बोला yes it's a Pablo Picasso painting कितने का खरीद होगी मैंदा कम से कम 50 लाख पर हम आपके दे सकते हैं इसकी आपने मुझे पहचाना मैं वही लेडी हूँ मैं आपको मिली थी आपने मेरे लिए एक पेंटिंग ड्रॉ करी थी 30 सेकंड में 50 लाख रुट में यह 50 लाख की है सर उसने बोला yes I know मैंने बनाई है उसने बोला सर मैं सीखना चाहती हूँ 30 सेकंड में 50 लाख की पेंटिंग क लाउंग येर्स चुड्राब पेंटिंग वर्थ रुपिस 50 लाख रुपिस इंजर्स थर्टी यह कुछ भी कर सकता है सर मेजर ध्यान चंद को हौकी का चादूगर बोला जाता है हौकी खेल रहे हैं प्रेक्टिस किसके उपर करते हैं पट्री क्यों जो ट्रे रेल्वे ट् प्रेक्टिस कर रहे हैं बॉल और स्टिक लेकर को ऐसे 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 सो गुमा रहे हैं कि बॉल गिरे नहीं बैलन्स बना रहे हैं उसको और मैच खिल रहे हैं ओलम्पिक के अंदर मैच खिलते रहे हैं लोगों ने स्टिक तोड़के देखी कि साला इस आदमी का बैलन्स क्या है यह चिपका चिपका के चलता है कि मेगेनेट लगा है लगणी में क्या है स्टिक में कुछ नहीं क्या था प्रेक्टिस स्टिक में क्या था प्रेक्टिस हाफ टाइम तक एक गोल ना किया मेजर ध्यानसंद से उसकी टीम ने पूचा और रेफरी आए, मेज़र का एंस्ट्रूमेंट लएक गोल पोस्तुमेंट लेकिया है, गोल पोस्त मेंगे डोला को है एक्स्ट्रीम कॉंफिडेंस है प्रेटिस से दुनिया में बड़े-बड़े कीरतिमान होते हैं सर और ये आपको जिन्दगी में आसमान तक पहुचा सकता है